C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर आठ, Sabaq दो, Chidiya Aur Paudhe की कहानी।
शाम का वक्त था। एक चिड़िया एक नन्हे पौधे पर आकर बैठ गई। पौधा कांपने लगा और चिल्लाया, अरे अरे, ये क्या करती हो? हटो, नहीं तो मैं गिरा। चिड़िया घबरा गई और जल्दी से अलग हट गई। पौधे ने उसे उदास देखा तो पूछा, ए भी चिड़िया, तुम नाराज़ हो गई? चिड़िया बोली,
मैं क्यों नाराज़ होती? मुझे तो ये सोचकर रोना आ रहा है कि मैं अकेली हूँ और रात होने वाली है। मेरे साथी न जाने कहाँ चले गए। मैंने सोचा था कि मैं तुम्हारी डाली पर बैठकर रात काट लूँगी, लेकिन तुमने डांट दिया। अब सोच रही हूँ इस अंधेरे में कहाँ जाऊँ।
पौधा बोला, तुम उदास मत हो, आओ मेरे पास आकर बैठ जाओ। मैं तुमको अपनी टहनी पर कैसे बैठा सकता हूँ? मैं तो खुद छोटा सा हूँ। मेरी टहनी देखो कितनी नर्म और पतली है।
सफ़ा नंबर नौ।
चिड़िया फुदक कर पास आ बैठी। पौधे ने कहा, बी चिड़िया, तुम बहुत अच्छी हो, आओ मेरे पास बैठकर सो जाओ। चिड़िया बोली,
तुम्हारे पास बैठकर मुझे नींद नहीं आएगी। मुझे तो टहनी पर बैठकर नींद आती है। मैं अपने परों को फुला लेती हूँ और फिर अपने परों में अपना मुँह छुपा लेती हूँ जब कहीं मुझे नींद आती है।
पौधे ने कहा, अभी मैं बहुत छोटा हूँ, जब बड़ा हो जाऊँगा तो तुम मेरी टहनी पर बैठना। अभी थोड़े दिनों पहले की बात है कि एक बीज ज़मीन पर गिरा, मिट्टी ने उसे दबा लिया। वो मिट्टी के अंदर अंदर फूलता रहा और फिर एक दिन उसने मिट्टी से अपना सर निकाला। उसके बाद धूप, पानी, हवा और मिट्टी से बढ़ने लगा। चिड़िया बोली,
अब वो कहाँ है?
पौधे ने कहा, अरे तुमने पहचाना नहीं, मैं वही तो हूँ। अब रोज़ाना बढ़ रहा हूँ। तुम देखना, बहुत जल्द मेरी जड़ें ज़मीन में फैल जाएँगी। मेरी बहुत सी टहनियाँ हो जाएँगी। ये नन्ही मुन्नी टहनियाँ एक दिन खूब मोटी हो जाएँगी और मैं बहुत ऊँचा हो जाऊँगा। मेरे अंदर से बहुत सी हरी हरी पत्तियाँ निकल आएँगी, फूल खिलेंगे, फल पैदा होंगे, लोग तोड़ तोड़ कर खाएँगे। बी चिड़िया, फिर तुम भी आना, तुम्हारी भी दावत होगी, फिर तुम मज़े से मेरे ऊपर बैठकर रात गुजारना। चिड़िया बोली।
देखो, उस वक्त मुझसे अकड़ कर बात मत करना।
पौधा बोला, तुम कैसी बातें करती हो बीचड़िया? जब टहनियों में फल लगेंगे, पत्तियाँ होंगी, फूल खिलेंगे तो मैं कैसे अकड़ सकता हूँ? फिर तो मैं और झुक जाऊँगा। मैं तो सबकी खिदमत करूँगा, सबके काम आऊँगा।
सफ़ा नंबर दस।
चिड़िया बोली।
खुदा तुम्हें बहुत बड़ा बनाए, तुम अभी से बहुत अच्छे हो।
फिर चिड़िया ने पौधे के नीचे रात गुजारी। बारिश हुई, लेकिन चिड़िया पौधे के नीचे बैठी रही। पौधे ने उसे भीगने नहीं दिया। जब सुबह हुई तो चिड़िया ये कहकर फुर से उड़ गई।
रात को फिर आऊँगी। मश्क, लफ्ज और मानी।
नाराज़।
खफा, नाखुश।
रात काटना मुहावरा।
रात गुजारना। सफ़ा नंबर ग्यारह, गौर कीजिए।
इस Sabaq में बीज के पौधा बनने और बड़ा होकर पेड़ बनने का ज़िक्र किया गया है। बीज से पौधा उगता है। पौधे के बढ़ने के लिए मिट्टी, पानी, हवा और धूप ज़रूरी है। पेड़ पौधों से इंसान, जानवर और परिंदों को बहुत फ़ायदा होता है। पेड़ पौधों से फूल और फल मिलते हैं। इंसान और जानवर उनके साय में आराम करते हैं। परिंदे उनकी शाखों और टहनियों पर अपना घोंसला बनाते हैं। पेड़ पौधे हवा को आलूदा होने से बचाते हैं और बारिश के लिए भी मददगार होते हैं। हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए और उनकी हिफाजत करनी चाहिए।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, चिड़िया परेशान क्यों थी?
दो, पौधे ने चिड़िया को अपनी टहनियों पर बैठने से क्यों मना किया?
तीन, चिड़िया ने अपने सोने का ढंग क्या बताया?
चार, जब पौधा पेड़ बन जाता है तो दूसरों के किस तरह काम आता है? खाली जगहों को दिए हुए सही लफ्जों से भरिए।
बीज, डाली, पौधे, टहनी, पत्तियाँ।
एक एक चिड़िया एक नन्हे खाली जगह पर आकर बैठ गई।
दो, मैं तुम्हारी खाली जगह पर बैठकर रात काट लूँगी।
सफा नंबर बारह। तीन, मैं तुमको अपनी खाली जगह पर कैसे बिठा सकता हूँ?
चार, थोड़े दिनों पहले की बात है कि एक खाली जगह ज़मीन पर गिरा।
पाँच, मेरे अंदर से बहुत सी हरी हरी खाली जगह निकल आएँगी।
दिए गए लफ्जों से जुमले बनाइए और खाली जगहों में लिखिए।
रात, फूल, सुबह, टहनी, हवा।
यहाँ दिए गए हुए मिसरों को पढ़िए और तस्वीरों को गौर से देखिए।
एक चिड़िया ने गाना गाया।
सब चिड़ियों ने लुत्फ उठाया। सफ़ा नंबर तेरह।
हड्डी एक सड़क पर पाई।
दो कुत्तों में हुई लड़ाई।
बच्चों, इन मिसरों में लफ्ज चिड़िया और हड्डी से वाहिद होने का पता चलता है, जबकि चिड़ियों और कुत्तों से जमा का इल्म होता है। वाहिद वो इस्म है जिससे एक शख्स, चीज़ या जगह मुराद हो, जबकि एक से ज़्यादा अशखास, चीज़ें या जगहें जमा को ज़ाहिर करती हैं।
यहाँ दी गई तस्वीरों को देखकर वाहिद और जमा लिखिए। सफ़ा नंबर चौदह। इमला दुरुस्त करके लिखिए।
सीन, बे, हे, सुबह।
काफ दो चश्मी है, दाल मीम ते खिदमत।
दाल, अलिफ, वाव, ते, दावत।
नून अलिफ रे अलिफ जे नाराज़।
फे, रे, जेर, फिर।
रे वाओ जीम अलिफ नून छोटी है रोजाना। यहाँ दिए हुए जुमलों में रंगीन लफ्ज़ों के मुतज़ाद खाली जगह में लिखिए।
शाम का वक्त था।
यहाँ लफ्ज़ शाम का मुतज़ाद लिखिए।
पौधे ने उसे उदास देखा।
यहाँ लफ्ज़ उदास का मुतज़ाद लिखिए।
मुझे तो ये सोचकर रोना आ रहा है।
यहाँ लफ्ज़ रोना का मुतज़ाद लिखिए।
इस अंधेरे में कहाँ जाऊँ?
यहाँ लफ्ज़ अंधेरे का मुतज़ाद लिखिए।
मैं तो खुद छोटा सा हूँ।
यहाँ लफ्ज़ छोटा का मुतज़ाद लिखिए।
बी चिड़िया, तुम बहुत अच्छी हो।
यहाँ लफ्ज़ अच्छी का मुतज़ाद लिखिए।
अब रोज़ाना बढ़ रहा हूँ।
यहाँ लफ्ज़ बढ़ का मुतज़ाद लिखिए।
चिड़िया ने पौधे के नीचे रात गुजारी।
यहाँ लफ्ज़ नीचे का मुतज़ाद लिखिए। सफ़ा नंबर पंद्रह। बताइए किसने किससे कहा?
अरे अरे, ये क्या करती हो? हटो, नहीं तो मैं गिरा।
मैंने सोचा था कि मैं तुम्हारी डाली पर बैठकर रात काट लूँगी, लेकिन तुमने डांट दिया।
तुम उदास मत हो, आओ मेरे पास आकर बैठ जाओ।
बी चिड़िया, तुम बहुत अच्छी हो, आओ मेरे पास बैठकर सो जाओ।
तुम्हारे पास बैठकर मुझे नींद नहीं आएगी, मुझे तो टहनी पर बैठकर नींद आती है।
यहाँ दी गई तस्वीरों के बारे में तीन-तीन जुमले लिखिए।
पहली तस्वीर में एक पौधा गमले में दिखाया गया है।
दूसरी तस्वीर में एक चिड़िया डाली पर बैठी दिखाई गई है। सफ़ा नंबर सोलह। यहाँ दिए गए खानों में दस जानवरों के नाम छुपे हुए हैं। जानवरों के नाम ढूँढने के लिए दाएँ से बाएँ और ऊपर से नीचे चलिए। नीचे बनी हुई तस्वीरों के सामने खाली जगहों में उनके नाम लिखिए। यहाँ एक तस्वीर में चीता दिखाया गया है।
अगली तस्वीर में जिराफ दिखाया गया है।
तीसरी तस्वीर में गैंडा दिखाया गया है।
उसके बाद की तस्वीर में एक बबर शेर दिखाया गया है।
उसकी अगली तस्वीर में एक हिरन दिखाया गया है।
छठी तस्वीर में दौड़ता हुआ खरगोश दिखाया गया है।
सातवीं तस्वीर में एक भालू दिखाया गया है।
आठवीं तस्वीर में हाथी दिखाया गया है।
नवीं तस्वीर में एक गीदड़ दिखाया गया है।
दसवीं यानी आखिरी तस्वीर में लोमड़ी दिखाई गई है।
सफ़ा नंबर सत्रह। इन लफ्ज़ों को बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुशखत लिखिए।
शाम, वक्त, नाराज़, ज़मीन, खिदमत।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़, एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी, पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.